पश्चे मंगाल में सत्तधारी त्रिमूल कॉंग्रेस के पंचाय सदस्टे को एक दिव्यांग महिला के साथ रेप की कोशिश के आरोप में गिरफतार किया गया है राज के हंसकली में नवालिक और ककदीप में महिला के साथ रेप की घटना के बाद ये केस सामने आया है कलकता हाई कोट की आदेश के बाद CBI हंसखली रेब केस की जाँच कर रही है दिव्यांग पीड़ता के साथ रेब की कोशिश मिदनापुर जिले के पिंगाल थानाशेत्र के काली खुरा गाउं में की गई कतित तौर पर TMC नेता ने उसे अगवा कर प्रताडित किया रेब की कोशिश की गिरता TMC नेता की पहचान अविजीत मंडल के तौर पर हुई है आरोपित को तीन दिनों की पुलिस कस्टेडी में भेज दिया गया है गटना 11 अपरेल 2022 सुमवार की है सहायक लोग अभियोजन अधिकारी सेयत नाजिम हभीब ने इस घटना की पुष्टी की मीडिय रिपोर्ट्स की मताबिक पीडित घटना के दिन वे अपनी बड़ी भेन के घर गई थी रात को वे बरतंद होने के लिए तलाब पर गई तभी टीमसी नेता मंडल ने कथित तौर पर उसका अभरण कर लिया इसके बाद पीडित के परिजनों ने इस घटना की शिकायत दरज करवाई शिकायत में दो आरोपितों के नाम है लेकिन एक की ही गिरफतारी की बात सामने आई है गटना के अगले दिन मंगलवाल 12 अपरेल को मेदनी पुर के मेडिकल कॉलेज में पीडिता की जाच करवाई गई आरोपित अविजीत 13 अपरेल को कोट में पेश किया गया जहां से उसे तीन दिन की पुलिस कस्टडी में भेज दिया गया ममता सरकार में मंत्री मानस रंजन भूरिया ने कहा कि रेप एक गंभीर अपराद है इस पर किसी को राजनीती नहीं करनी चाहिए गटना में उचित कारवाई होगी भले ही आरोपित किसी भी पार्टी से क्यों नहीं भाजपा नेता तनमय दास ने कहा हम CBI जांच की मांग को लेकर हाई कोट जा रहे हैं यहां की महिला मुख्यमंत्री ही महिलाओं के प्रती सम्वेदना नहीं रखती हैं यदि अदालत बीच में ना आए तो TMC कारेकरता यहां किसी का भी जीना हराम कर देंगे भाजपा ने इस घटना पर मुख्यमंत्री ममता बेनर जी की चुप्पी पर भी सवाल उठाए हैं भाजपा ने पूछा क्या मुख्यमंत्री इस बार भी कहेंगी की लड़की गर्वती थी या उसका प्रेम सम्बन था गौर तलब है कि नदिया जिले के हंसकली में एक जनम दिन की पार्टी में कसित तौर पर गैंग रेप के बाद नाबालिक लड़की की मौत हो गई थी इस मामले में मुख्य आरूपे TMC के एक पंचाय सदस्य का बेटा है इस गटना के सामने आने के बाद मुख्य वंती ममता विनर जी ने गैंग रेप के दावे पर ही सवाल खड़े कर दिये थे उन्होंने कहा था आपको कैसे पता कि उसके साथ रेप हुआ क्या वो प्रेग्नन थी या लव अफियर का मामला था या फिर वे बिमार थी इस ख़बर में इतना ही ऐसी ही तमाम ख़बरों को जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें